तो HEY GUYS, आपने Instagram पर कुछ इस टाइप्स की डीपी देखी होगी जिस पर गोल्ड सर्कल बना हुआ होता है और blue tick लगा हुआ होता है। तो आप उस टाइप्स की डीपी कैसे क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। क्योंकि उस डीपी से थोड़ा सा प्रोफाइल में अट्रैक्टिव लुक आ जाता है और प्रोफाइल थोड़ी सी अच्छी सी लगती है, जिसे कि कोई हमारी प्रोफाइल पर विजिट करता है तो वो हमें फॉलो ज़रूर करता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आप इस टाइप्स की अट्रैक्टिव डीपी कैसे क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि आप देख सकते हो बहुत अच्छा सा लुक आ रहा है हमारी प्रोफाइल्स में। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं Instagram से रिलेटेड ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ। सो let's guys, चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद फिर आपको यहाँ पर सर्च वाले आइकन पर आ जाना है। सर्च वाले आइकन पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है इंस्टा, जो मैं सर्च कर रहा हूँ वही सर्च करना है, इंस्टा, ये वाला इंस्टा रॉकेट, ये वाला सर्च करने के बाद इसको आपको ऐसे जूम कर लेना है और ये इस वाली फर्स्ट वाली लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत से ऑप्शन शो हो जाएंगे, मतलब कि बहुत सी डीपी शो हो जाएगी। तो थोड़ा सा नेट स्लो है तो थोड़ा सा टाइम ले रहा है, थोड़ा सा वेट करना। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने बहुत से सर्कल्स, सर्कल्स दिख गए हैं। तो आप इनमें से कोई सा भी सर्कल चूज़ कर सकते हो और फिर उस वाली डीपी को, मतलब कि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर कुछ, कुछ इस टाइप्स का फ़ोटो तो यार यहाँ पर गोल सर्कल आ चुका है। तो मैं आपको कोई सा भी सिलेक्ट करके बता देता हूँ। तो मैं ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस पर सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट फाइल पर क्लिक करना है। सिलेक्ट पर फाइल पर क्लिक करने के बाद आपकी जो फ़ोटो डीपी सेट करना चाहते हो आप उस वाली डीपी को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं डीपी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं ये वाली सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने बहुत टाइम लगेगा इसमें, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लगता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर लिखा रहा है लोडिंग, तो आपको वेट करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर गोल सर्कल बन चुका है और आप चाहते हो कि आपके यहाँ पर blue tick भी आए, तो यहाँ पर ऊपर देख सकते हो आप, यहाँ पर वेरीफाइड बैच्ड, तो इस पर क्लिक करना है। तो और थोड़ा सा फिर वेट करना है। तो आपके सामने देख सकते हो यहाँ पर blue tick भी लगा हुआ आ चुका है। तो फिर यहाँ पर शो हो रहा है डाउनलोड, तो इस वाले पर क्लिक करना।
तो देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। तो मैं आपको डीपी ऐड करके भी दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ Instagram पर और फिर से सेट करके आपको दिखाता हूँ। तो इस पर क्लिक करता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ। New form profile photo gallery में आ जाना है। गैलरी में आ जाने के बाद ये देख सकते हो ये फ़ोटो आ चुका है। तो फिर आपको इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद फिर से नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से डन कर देना है। डन करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है। देख सकते हो यहाँ पर डीपी सेट हो चुकी है और एकदम अच्छा सा लुक आ रहा है। तो आप भी इस टाइप की